जय हिंद बच्चों, आज हम बताने जा रहे हैं UP Lekhpal के जो कल पांच क्वेश्चन बताए थे उसके आगे UP Lekhpal maths के क्वेश्चन। तो प्रश्न नंबर छह पे चलते हैं। तो प्रश्न नंबर छह क्या है, किसी कमरे की लंबाई तथा चौड़ाई क्रमशः तेरह मीटर तथा साढ़े सात मीटर है। कमरे के फर्श को समान आकार के वर्गाकार टाइल्स से पाटने के लिए बड़ी से बड़ी टाइल की संभावित माप ज्ञात कीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है बेटा, ऐसे क्वेश्चंस में आपको करना क्या है, आपको नॉर्मल सा काम करना है। आपको करना क्या है, क्वेश्चन कह रहा है सिंपल सा कि आपको केवल सबसे बड़ी टाइल्स पता करनी है कि उसका नाप क्या होगा, वर्गाकार टाइल्स। तो लेंथ दिया है तेरह मीटर, ब्रेड्थ दिया है साढ़े सात मीटर। तो हमको इनका क्या निकालना है, एच सी एफ निकालना है। क्या निकालना है बेटा, एच सी एफ। सिंपल सी बात है, साढ़े सात का और तेरह का हम लोग एच सी एफ निकालेंगे। तो साढ़े सात का हम जब एच सी एफ निकालते हैं तो इसको हम लोग पॉइंट फाइव से डिवाइड करेंगे। Point five multiply by five multiply by three, ये हमारा आया। और अगर थर्टीन का करेंगे तो इसके लिए भी point five multiply by two multiply by thirteen, ये हमारे आंसर आएगा। मतलब इसमें क्यों किया जाएगा पॉइंट फाइव से, क्योंकि पॉइंट फाइव ही इसमें कॉमन मिल रहा है, ठीक है। तो पॉइंट फाइव मीटर जो है सबसे बड़ी वर्गाकार टाइल्स जो होगी इस कमरे को पाटने के लिए लगेगी। ये हमारा पॉइंट फाइव मीटर हमारा आंसर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक गांव का पटवारी कुछ दूरी पैदल चढ़कर वहां से साइकिल पर वापस कुल पांच घंटे तेईस मिनट में आ पाता है, ठीक है। कुछ दूरी वो पैदल चलता है और वह साइकिल से पांच घंटा तेईस मिनट में वापस आ पाता है। यदि वह दोनों तरफ पैदल चलकर जाता तो उसे छह घंटे सत्रह मिनट लगते। मतलब अगर वो पैदल ही चलता रहता तो उसको छह घंटे सत्रह मिनट लग जाते, ठीक है। साइकिल पर आने जाने में उसे कितना समय लगता, तो अगर वो साइकिल से ही आता जाता, ठीक है, पैदल वैदल ना चलता तो उसको कितना समय लगता। इस क्वेश्चन पे ध्यान से देखिए क्या दिया हुआ है कि साइकिल पर वापस, मतलब कि पैदल कुछ दूरी पैदल चलकर वहां से साइकिल पर वापस कुल पांच घंटे तेईस मिनट में पहुंच जाता है, ठीक है। तो वह यदि वह दोनों और पैदल चलकर जाता तो छह घंटे सत्रह मिनट पहुंचता। तो इधर से ही हम लोग निकालते हैं कि two sides by walking time equal to six hour seventeen minute, ये लगा। तो अगर एक साइड का, एक तरफ का कितना, अगर दो साइड से अगर वो पैदल चलता तो छह घंटे सत्रह मिनट लगते, तो एक तरफ में कितना लगता, तो one side time equal to six hour seventeen minute divide by two, यानी कि इसका आंसर है तीन आवर आठ मिनट तीस सेकंड। मतलब एक साइड का कितना लगा, एक साइड से अगर वो पैदल चलता है पैदल, तो उसको आठ तीन घंटा आठ मिनट तीस सेकंड लगता। अब यहाँ तो एक साइड का पता चल गया, तो कुछ दूरी पैदल चलकर वहां से साइकिल पर वापस कुल पांच घंटा तेईस मिनट लगा। तो यहाँ एक गांव का पटवारी कुछ दूरी पैदल चलकर वहां से साइकिल पर वापस कुल पांच घंटे तेईस मिनट में आ पाता। तो cycle distance plus walking equal to है पांच आवर तेईस मिनट। ठीक है, दोनों का कुछ साइकिल से चला कुछ पैदल चला तो पांच घंटा तेईस मिनट लगा। तो यहाँ पे क्या है, साइकिल का प्योर डिस्टेंस कितना होगा, cycle distance equal to five hour तेईस मिनट। ठीक है, उसमें से माइनस क्या कर लेंगे हम लोग, एक साइड का पैदल का डिस्टेंस तीन आवर आठ मिनट तीस सेकंड को। ठीक है, तो साइकिल का डिस्टेंस जो है उसके लिए जब माइनस किया जाएगा तो बेटा ऐसा है, जब माइनस किया जाएगा तो दो घंटे चौदह मिनट तीस सेकंड बचेगा। दो आवर चौदह मिनट तीस सेकंड बचा साइकिल डिस्टेंस। ये प्योर साइकिल का डिस्टेंस हो गया। ठीक है, आगे क्या कह रहा है कि साइकिल पर आने जाने में उसे कितना समय लगता, तो साइकिल से एक तरफ का डिस्टेंस है, ये वन साइड है, तो उसके टू साइड से मल्टीप्लाई करेंगे, both side distance time equal to two hour fourteen minute thirty second multiply by two, यानी कि फोर आवर ट्वेंटी नाइन मिनट हमारा आंसर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों, प्रश्न नंबर आठ पे। प्रश्न नंबर आठ क्या है, तीन संख्याओं में पहली दूसरी से दुगनी है और तीसरी से तिगुनी है। संख्याओं का औसत अट्ठासी है, तो पहली संख्या और तीसरी संख्या के बीच में अंतर क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है बच्चों। तो यहाँ पे हम लोग इमेजिन करेंगे third number equal to x, suppose करेंगे, क्या करेंगे, सपोज करेंगे कि थर्ड नंबर क्या था, एक्स था। तो फर्स्ट नंबर क्या हुआ, क्योंकि फर्स्ट न, पहली नंबर जो है तीन गुनी है तीसरी से, ठीक है, तो थ्री इंटू एक्स यानी कि थ्री एक्स। तो सेकेंड नंबर क्या हुआ, सेकेंड नंबर क्या कह रहा है, दूसरी से दुगनी है, तो दूसरी इसकी आधी होगी फर्स्ट नंबर की, तभी तो ये दुगना होगा। तो three x divide by two यानी कि वन पॉइंट फाइव एक्स। ठीक है बेटा, तो यहाँ के फर्स्ट नंबर एक्स है, थर्ड नंबर एक्स है, फर्स्ट नंबर थ्री एक्स है, second number one point five x है। हमको पूछ क्या रहा है, पहली और तीसरी संख्या, मतलब first number minus third number में पूछ रहा है, यानी कि इस हिसाब से करेंगे तो क्या करेंगे, थ्री एक्स माइनस एक्स के बारे में पूछ रहा है। तो इसको क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाएगा, सबसे पहले क्या किया है, इनका औसत 88 दिया है, तो क्या करेंगे, फर्स्ट नंबर थ्री एक्स है प्लस सेकंड नंबर 1.5 एक्स है प्लस थर्ड नंबर एक्स है, उनका औसत मतलब 1 2 3 नंबर है इक्वल टू 88। ठीक है बेटा, एवरेज दिया हुआ था। अब करते क्या है हम लोग, इनको जोड़ लेंगे, थ्री फोर साढ़े चार और साढ़े पाँच, पाँच पॉइंट पाँच x upon three equal to eighty eight. अब ये उधर जाके मल्टीप्लाई होगा तो x बराबर एटी एट इंटू थ्री और ये वाला इधर आ जाएगा फाइव पॉइंट फाइव, इसका पॉइंट हटा ऊपर गया टेन, फाइव जा इलेवन, फाइव जा इलेवन, एट जा फाइव वन जा फाइव टू जा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू जा forty eight, x equal to forty eight, जो कि एक्स क्या था, थर्ड नंबर। ठीक है, तो थर्ड नंबर क्या आया 48 और फर्स्ट नंबर क्या होगा, तो first number equal to three into forty eight, यानी कि एक सौ बीस और ट्वेंटी फोर, एक सौ चौवालीस। ठीक है, एक सौ चौवालीस आया, फोर्टी एट थ्री जा ट्वेंटी फोर ट्वेल्व और फोर, एक सौ चौवालीस। ठीक है, अब क्या कह रहा है, हमने थर्ड नंबर निकाल दिया, हमने फर्स्ट नंबर निकाल दिया, अब इनका डिफरेंस पूछ रहा है, तो एक सौ चौवालीस माइनस फोर्टी एट, तो इसका आंसर कितना आएगा, नाइन्टी सिक्स आंसर है। ठीक है ना बेटा, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो प्रश्न नंबर 9 पे, किसी स्थान की औसत वार्षिक वर्षा, एवरेज वाला क्वेश्चन है, वार्षिक वर्षा 1990, 91 तथा 1992 वर्षों के आंकड़ों पर 70 सेंटीमीटर हुई, मतलब 3 सालों में जो बारिश हुई वो 70 सेंटीमीटर के हिसाब से बरसी, एवरेज है। 1989, 1990, 1991 वर्षों के आंकड़ों पर औसत पैंसठ वर्ष पैंसठ सेंटीमीटर वर्षा हुई और 1992 के लिए वास्तविक वर्षा 60 सेंटीमीटर हुई। मतलब 1992 गिवन क्या है, गिवन हमको क्या है कि 1992 में 60 सेंटीमीटर की बारिश हुई थी, ये फिक्स है। ठीक है, और हमसे पूछ रहा है 1989 में कितनी वर्षा हुई थी, क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, 1989 में कितने सेंटीमीटर की वर्षा हुई थी, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो हमको करना क्या है, पहले तो हमको दिया है 90, 91, 92 का औसत 70 है, तो नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे प्लस उन्नीस सौ इक्यानवे प्लस उन्नीस सौ बानवे upon three equal to seventy. ठीक है, तो ये उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, उन्नीस सौ नब्बे प्लस उन्नीस सौ इक्यानवे प्लस उन्नीस सौ बानवे इक्वल टू दो सौ दस सेंटीमीटर हुआ, ठीक है। आप क्या करेंगे, उन्नीस सौ नब्बे और इक्यानवे, इक्यानवे प्लस साठ, क्योंकि हमको बानवे का पता है, इक्वल टू दो सौ दस, तो ये उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो उन्नीस सौ नब्बे प्लस उन्नीस सौ इक्यानवे का औसत आया है डेढ़ सौ सेंटीमीटर, ठीक है। अगला ऐसे ही आगे क्या पूछ रहा है बेटा कि 1989, 1990, 1991 में आंकड़ों पर इतना वर्षा हुआ था, मतलब कि 1989 plus 1990 plus 1991 divide by three, इसकी एवरेज थी पैंसठ, उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा 1989 plus 1990 plus 1991 equal to पैंसठ तिया साठ से तिया एक सौ अस्सी और वहाँ के पंद्रह एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे हुए। आप क्या पूछ रहा है, 1989 के बारे में पूछ रहा है, तो 1989 बराबर, अब इनका तो हमको पता है कि इन दोनों का एवरेज है डेढ़ सौ सेंटीमीटर, तो ये उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा एक सौ पंचानवे माइनस डेढ़ सौ, यानी कि 1989 में जो 1989 में जो वाटर बरसा था वो था 45 सेंटीमीटर हमारा आंसर है, ठीक है ना बेटा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, प्रश्न नंबर दसवें पे चलते हैं। प्रश्न नंबर क्या दस क्या है, सबसे छोटी संख्या कौन सी है। अब बेटा ऐसे क्वेश्चनों में करना क्या होता है, सिंपल सा काम करना होता है, आपको डिवाइड ही करना है, ठीक है। सबको डिवाइड कर दीजिए और उसके बाद फिर जो छोटा आएगा उसको ही सबसे छोटी संख्या हो जाएगी। सिंपल सा क्वेश्चन क्या कह रहा था, इसमें सबको करना पड़ेगा डिवाइड ही। सेवन डिवाइड बाय थर्टीन कर लीजिए, आपका आंसर जो आए, ठीक है। उसके बाद फिर इलेवन डिवाइड बाय थर्टीन कर लीजिए, जो आंसर आए। फोर्टीन डिवाइड बाय थर्टी थ्री कर लीजिए, ठीक है, और एट डिवाइड बाय फिफ्टीन कर लीजिए। जैसे कि जब इसको डिवाइड किया जाएगा तो इसका आंसर इधर आएगा point five three eight four, इसका बचेगा point eight four six one five, इसका four point four two four two और इसका पॉइंट फाइव थ्री थ्री। सबसे छोटी संख्या क्या पूछ रहा है, तो पॉइंट के बाद नंबर देखा जाएगा, ये फाइव है, ये फाइव है, ये एट है, लेकिन ये फोर है, तो सबसे छोटी संख्या क्या हो गई, ये वाली, मतलब कि फोर्टीन अपॉन थर्टी थ्री इसका राइट आंसर है, ठीक है।